टीम 22 पर एक मेल के थोरो कुछ प्रसन आये हैं प्रसन इस प्रकार हैं निबान परि निबान और महा परि निबान में क्या अंतर है सबसे पहले आप ये समझें निबान क्या होता है ऐसे तो निबान को संस्काइद भासा में निर्वान बोलते है मगर निर्वान का मतलब या निबान का मतलब अगर आप समझेंगे तो ये बहुत ही मज़दार, बहुत इंट्रेस्टिंग और बहुत गजब का है नी माने होता है नहीं यानि के बिना यानि के नी का मतलब है ये नहीं है बिना इसके जैसे हम बोलते हैं नी सार यानि के इसमें सार नहीं है सार के बिना तो नी बान का मतलब हो गया यहाँ दो बे हैं जब दो सब्स जोटते हैं तो पाली में डबल बे आ जाता है डबल सब्स आते हैं जैसे कम हो गया जैसे पंड हो गया ऐसे ही निबान निबान का मतलब है नी और बान नी बान का मतलब है बान जो सब्द आता है वो आता है जो धनुस पे चड़ा के हम छोटने हैं जिसको तीर भी बोलते हैं मगर जब तीर नहीं था इस बात को ध्यान दे जब धनुस नहीं था तीर नहीं था सब्द ये जब भी था तब भी बान था तब भी निबान था यानि कि धनोस और तीर के बनने से पहले धनोस और बाण के बनने से पहले भी निबाण सब्द था तो यहाँ बाण का मतलब पाली में है क्या पहले आप निबाण में जो बाण है सब्द इसको समझे है बाण को तीर-तीर भी बोलते हैं क्योंकि जब ना तीर था ना कमान थी ध्यान दे इस बात को कि ना तीर है ना कमान है बान सब्द और तीर सब्द उससे पहले की हैं तीर का मतलब है जो पार देखने की छमता है यानि कि ब्योंट देखने की जिसकी छमता है जो आगे भी देख सकता है उसको तीर बोलते हैं ती आर पार भी वो देखती है यह ऐसी मार है यानै बान जो है वो एक मार का रूप है यहाँ इसलिए है क्योंकि जितने भी प्राने अन्वेशन होते थे तीर कमान से पहले बान से पहले इसका मतलब है कोई बुराई Hemारे अंदर मार कर रही है बुराई हमें मार रही है वो बुराई हो गई वो तीर हो गई जो हमारे अंदर तो चाके चली गई अब बुराई अंदर आ रही है अगर बुराई अंदर ना आए यानि बाण ही ना रहे मारने का जो बुराई है वो ही खतम हो जाए तो फिर आदमी निबाण हो जाता है का बिना तीर का यानि बुराई खतम हो गई आपके तरकस में यानि के जो आपके पीछ है जो आपका कुई बुराई नहीं बज़िए तो उस अवस्था को निबाओ बोलते हैं और संसकारिश भासा में निर्वाण बोलते हैं तो महा निबाओ क्या हुआ या परी निबान क्या हुआ परी का मतलब है पूरा निबान यानि के पूरी तरह से तरकस खाली हो गया और महा परी निबान का मतलब है बड़ा परी माने पूरी तरह से निबान माने बिना पानगा तीनों ही सब्द का एक ही रटा है आप मैं तीनों सब्द एक ही है और एक ही इसका मतलब है ठीक ऐसे जैसे हम ये कहें के मच्चू, परीमच्चू और महापरीमच्चू मच्चू का मतलब मिर्टू होता है यानि मिर्तु या पूर्ण मिर्तु परिमिर्तु या बहुत बड़ी पूरी मिर्तु यानि मिर्तु तो हो गई अब आप उसको अलंकार लगा के या तो बड़ी के हैं या पूरी के हैं अगर मिर्तु तो मिर्तु है बुद्ध के अनुयाईयों ने अलंकारित करके बुद्ध की सभी बातों में महासद लगाया है यहां तक कि भारत के अंदर भी महासद लगा के इसको महा भारत बोला है बड़ा भारत बोला है जब असोक के समय में ये भारत बहुत बड़ा था तब इसको महा भारत सब्द पहली बार भोला गया, पाली के बार, उससे पहले महा भारत सब्द नहीं आता, तो महा लगाने की, एक अलंका लगाने की सिसोबित करने की, उनको सम्मान देने की, जो उनके इस धरु लोग थे, जो उनके अनुजयाई लोग थे, उनमें ये आदत लगाया गया है परि निबान का मतलब है पूरी तरह से निबान होना मगर निबान तीनों में से मैस नीन में कोई भी अंतर नहीं है जो निबान को प्राप कर गया वो निबान को प्राप कर गया निबान ना आधा होता है ना अधूरा होता है ना पूरा होता है ना बड़ा होत जनम है घटिया जनम है अच्छा जनम है बाकि जनम तो जनम है mit Southern मिर्टू है निबान तो निबान है पहला प्रसंटो यह पूरा होता हैं दूसरा संदमों कहते है किया परिनिर्वान के बाद मन का जड़ से अंत हो जाता है क्या उसके बाद इंसान का कोई अस्तित नहीं रहता है भगवान बुद्ध के जब ये पसंद पूछा गया कि बुद्ध निब्बान होने के बाद में क्या उनका अस्तित रहता है या नहीं रहता है या बाद में वो आते हैं या नहीं आते हैं क्या उनका होता है वो तो अगर कोई software में input ना हो और output ना हो तो आप समझ सकते हैं कि वो software को क्या question उसकी होगी, क्या नहीं होगी, ऐसा जानके आप इस question का answer समझ सकते हैं, आगी date में आसान है, तीसरा प्रसन है उनका, क्या गौतम बुद्ध दुनिया को देख सकते हैं या फिर उनकी चेतना का जड अखू विज्ञान, यानि आखें जिसकी खतम हो गई हैं, वो देख नहीं सकता, हम भी जब विपसना करते हैं, तो आखें बंद करके देखते हैं, तो हम feel करते हैं, महसुस करते हैं, हमें अनुभव होता है, क्योंकि हमारे सरीर में जो होता है, जो घटता है, वो सारा का सार हम महसूस करते हैं, फिलिंग करते हैं, वो सारे-सारे coding, decoding body पे प्रभाब डालते हैं, अंदर cells में क्या होता है, इसका हमें पता चलता है आँखों से नहीं देखते हैं, अगर चक्कों खोल के रखेंगे, आँख खोल के रखेंगे और जो चेतना का जड़ से अंत होने का जो सवाल है, वो मैंने आपको दूसरे नमबर के सवाल में दिया हुआ है, क्योंकि बुद्ध उसके वारे में शान्त रहें, उन्होंने कभी कुछ नहीं कहा सद्ध जीव, जीवात्मा, आत्मा, परमात्मा क्या बुद्ध ने इन सद्धों के वारे में कुछ कहा है इन सद्धों का अर्थ क्या है जीव, आत्मा, जीव, जीवात्मा, परमात्मा जीव जो है वो जितने भी जिनमें रूप और नाम है उन सब को जीव बोला गया है यानि कि नाम रूप में है, जैसे मैं हूँ, मेरे अंदर सरीर को चलाने वाला मेरा सौफ़र भी है और में हार्डवेर में मुरा सरीर भी है जो काम करता है, इसको पूरा जीब बोला है अत्त जो है, अत्त सब्द है पाली के अंदर, अत्त का मतलब होता है स्वैम संसकारिद भासा में इस अत्त को आत्मा बोला गया है उन्होंने बाद में इसको आत्मा कर दिया यानि स्वयम को मगर यहां कोई ऐसा नहीं बताया उन्होंने नहीं कहा नहीं ऐसा माना कि कोई चमतकारिक चीज है जो आती है जाती है ये सब चीजें बाद में जोड़ी घटाई और उनमें ग्रंथों में होंगी पाली के अंदर या भगवान बुद्ध के अंदर सिर्फ अत्त है आत्मा नाम का कोई सब्द नहीं है और जब आत्मा ही नहीं है तो परमात्मा का तो मतलब ही नहीं होता पांचमा सब्देन का सूनने, अनन्ता, एकागर, सिगनी फैंक्स आप दीज वर्ड इन दा मेटिशन वो कह रहे हैं सूनने है और अनन्त है और एकांत है इसका एकागर या एकांत है उसका मतलब क्या होता है बाद के लोगों ने जो बाद में भिकुवाए उन्होंने चुकि जो बुद्ध का एक ग्यान है वो पुरा एक चक है धम चक्र बोलते हैं इसको पटिट्टे समुद्पाद या पटिट्टे समुद्पाद का चक्र बोलते हैं धम चक्र बोलते हैं उस चक्र को उन्होंने बाद में जब सुन्ने सब्द का विश्कार हो गया क्योंकि शेशब्द पाली में होता नहीं तो सुन्ने सब्द अब था तो उसको उन्होंने सुन्यता या सुन्यवाद या जीरवाद या क्या बोलते हैं नलवाद बहुत सारी बाते हैं उन्होंने कहा तो सुन्यवाद करके ये जोड़ा गया इसको हितुबाद भी कहा सुन्यवाद भी कहा करणबाद भी कहा ये सारे बात करके बने मगर जो सननतन यानि सननन सब्द पाली का सब्द है औरहनातन सब्द वह अन्तागे वारें बताता है से माने निज होता है और अनंत माने होता है इन्फाइनाइट यानि उन्होंने बताया है कि जो प्राकर्तिक है ऐस धम्मो सनन्द दुरों ये जो प्राकर्तिक नियम है जो प्राकर्तिक चलती है यह मिरे से start होती है यानि यह किसी जीब से start होती है स्वैम से start होती है और यह infinite है, यह अनन्द तक चलती रहती है ऐसा होने अनन्द सब्द के वारे में बताया हुआ है और एकाग्र तो साधना के अंदर जो होता है चित्द को एकाग्र करना होता है तब ही आप साधना में उतर सकते हैं, विपसना में उतर सकते हैं ये सब्दों के वारे में तो सिंपल सी बात है रामन, रामन, राम या रामा, सरस्वती या किष्णा क्या बुद्ध ने इन सब्दों के वारे में कुछ लोगों से कहा Any story in Buddhism about these four people रामन के वारे में कोई भी story उसके अंदर नहीं है किष्ण के वारे में भी सब्द नहीं है क्योंकि शे जो सब्द है किष्णा का वो बहुत बात में बना है रामन भी कोई सब्द नहीं है सरस्वती भी कोई सब्द नहीं है ये सब्द किसी भी हलत में त्रीपिटक के अंदर नहीं है कोई अगर स्टोरी कहीं जोड़ी भी है तो वो स्टोरी बाद की हो सकती है क्योंकि जो लिखाई पड़ाई है जो ग्रम्तों का जोड़ना घटाना है वो आज तक भी चल रहा है भगवान बुद्ध के जो त्रीपिटक है त्रीपिटक का बहुत सारा हिस्सा बाद में जोड़ा गया है उन्हों लोग उन्हें जोड़ा है जो लोग अलग-अलग सब्धाओं से आए हैं अलग-अलग संस्कति से आए हैं बेसिकली भारत के जो मूल लोग रहे हैं, भारत के जो मूल सब्वेता रही है, उनका आक्षर ग्यान खतम कर दिया गया, उनको पढ़ने लिखने की इजाज़त नहीं दी गई, तो वो अपनी हिस्ट्री, अपना सब्द ग्यान, सब कुछ बोल गए, पाली भासा नहीं भूल बाया, वो भासाएं ज्यादा नहीं चलती है, वो लिमिटेड लोग तो उनको सीखना पड़ता है, और जो नेच्रल भासा होती हैं, जैसे पाली भासा रही है, पाली तो इसको असो की भासा बोल सकते हैं, इसको धम लिपी बोल सकते हैं, धम भासा बोल सकते हैं, इसको उनके वही रहे, लोकसब्द उनके वही रहे, लोकुक्तिया उनकी वही रहे, नाम भी उनके वही रहे, उनके गामों के नाम भी वही रहे, शहरों के नाम तो बदल गए, बर गामों के जो 6-7 लाग नाम है वो लगबग वही है, कुछ को छोड़ कर, उनकी जगों के नाम भी परसू को अपने चारे को अपने जो चीज़े बोलते हैं उनके नाम भी लगबग वही हैं वो नहीं बदले वो ऐसे के ऐसे हैं उसका नाम बदल के जरूर हिंदी कर दिया गया वगर भासा वो आज की डियेट में पुरानी की पुरानी भासा है और उसमें सब मिल जाता है अगर आप ध्यान से देखेंगे एक-एक सब्द गो तो एक-एक सब्द में सारे सारी चीज़ें सारा थियास उनका चुपा हुआ है भरा हुआ है यह आपके प्रसनों के जवाब हैं अगर किसी और के भी कोई प्रसन है तो आप अपने प्रसन मेल से या कमेंट बॉक्स में दीजिए संबब होगा कि हम अपनी पूरी टीम से उसका जानकाई लेके उसका विक्ष्टेक्शल लेके जहां-जाबी जियानी लोग हैं जो जो लोग इसमें साहिता करते हैं उनसे हम पूछ के आपको बतानी कुछ करेंगे और जरूरी नहीं है कि हमारे सारे जो सवालों के जवाब है वो सही हो हो सकता है कि आप हमसे जाता जानते हों आपका भी स्वागत है क्योंकि जानकारी तो आती हो जाती जैसे जैसे बाचित करते रहेंगे एक दूसरे की बढ़ती द्याती है बढ़ानी भी चाहिए यही प्रक्रती है, यही नियम है यही धम है, धन्यवाद यही बढ़ती है